CBSE ધોરણ 10 અને 12ના પરીક્ષાના પરિણામો જાહેર કરવામાં આવ્યા હતા, જેમાં અગ્રવાલ વિદ્યાવિહાર શાળાનું પરિણામ સો ટકા આવ્યું છે. શાળાના સંચાલકો, શિક્ષકો દ્વારા તમામ વિદ્યાર્થીઓનું મોઢું મીઠું કરાવી આવનાર ભવિષ્ય માટે શુભેચ્છા પાઠવવામાં આવી હતી.
नमस्कार, आज CBSE बोर्ड द्वारा जो टेंथ और ट्वेल्थ का रिज़ल्ट है वो डिक्लेयर हुआ था। आज सूरत शहर की कई सारे स्टूडेंट्स हैं जो हैं वो काफ़ी जो एक्साइटमेंट है आ, उसका आज एंड आया है और काफ़ी सारे स्कूल्स जो हैं उन भी स्टूडेंट्स ने टॉप किया है। आज हम मौजूद हैं अग्रवाल विद्या विहार, जहां स्टूडेंट्स ने तीनों स्ट्रीम्स ने ह्यूमैनिटी, कॉमर्स और साइंस में टॉप किया है। स्टूडेंट्स हमारे साथ मौजूद हैं। जी, आपका नाम और आपकी परसेंटेज, स्ट्रीम कौन सी है?
मेरा नाम सलोनी शाह है, मैं ह्यूमैनिटीज़ से हूँ। मेरे परसेंट 97.2 परसेंट है और मैं अग्रवाल अग्रवाल विद्या विहार से हूँ। मैं ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में हूँ।
जी, अ, किस तरह की तैयारियां रहती है जब अ, ऐसे परसेंटेज लाने होते हैं, कितनी मेहनत लगती है?
मेहनत तो बहुत लगती है, रोज़ की पढ़ाई लग जाती है, ऊपर से जो टीचर्स है बहुत सपोर्ट कर लेते हैं और फिर जो पेपर्स देते हैं हमें स्कूल से हर सब्जेक्ट्स के लिए प्रैक्टिस पेपर्स, वो सब सॉल्व करके आ जाते हैं फिर मार्क्स।
जी जी जी। आ, आपका नाम और आपके परसेंटेज और स्ट्रीम?
मेरा नाम सलोनी अग्रवाल है, मेरे 97.2 परसेंट है। मैं ह्यूमैनिटी स्ट्रीम से हूँ और मैं अग्रवाल विद्या विहार की क्लास ट्वेल्थ की स्टूडेंट हूँ।
हाँ, कितने आज की स्टडीज़ लगी ऐसे परसेंटेज के लिए?
ऐसे मैं basically six to eight hours अगर आप अच्छे से डेडिकेट करो विद प्रैक्टिस पेपर एंड जो स्कूल का करिकुलम है उसके हिसाब से, तो अच्छे परसेंटेज का ही स्कोर आएगा।
जी, आ, आगे किस तरह की क्या अ, क्या चूज़ सिलेक्ट करना पसंद करोगे?
लाइक स्ट्रीम मतलब मैं आगे यूपीएससी की प्रिपरेशन के लिए जाना चाहती हूँ, तो इसके लिए ह्यूमैनिटी स्ट्रीम बहुत हेल्पफुल है मेरे लिए।
अ, जी, आपका नाम, आपकी परसेंटेज?
मेरा नाम यश पंसारी है और मेरे साइंस स्ट्रीम से 94.4 परसेंटेज आए हैं।
जी, ये जो कितना कंसिस्टेंसी कितनी इंपॉर्टेंट हो जाती हो जाती है, क्या एक्सपेक्टेशन थी, क्या परसेंटेज के हिसाब से क्या एक्सपेक्टेशंस रखी थी?
तो एक्सपेक्टेशन तो जैसे मेरी थी कि 80 85 जितने आ जाए, लेकिन लास्ट के एक महीने में मैंने थोड़ा और खींच लिया जिससे कि अच्छे से पढ़ सकूं और अच्छे मार्क्स और आ जाए। इसके चक्कर में कंसिस्टेंसी लास्ट के एक महीने में ही मेन मैंने बनाई थी।
जी, स्कूल टॉप किया है, हाउ डज इट फील?
अच्छा लगता है काफ़ी कि स्कूल में पहली बार टॉप किया है।
आपका नाम?
मेरा नाम रचित गोयनका है, मैं अग्रवाल विद्या विहार का बारहवीं का विद्यार्थी हूँ। मेरे 97 परसेंट आए हैं ट्वेल्थ की CBSE बोर्ड एग्ज़ाम्स में।
हाँ, ये रिज़ल्ट का श्रेय आप किसको देना चाहेंगे?
मैं हमारे टीचर्स को ये पूरा श्रेय डेडिकेट करना चाहूँगा क्योंकि उनकी मेहनत, उनका समय समय पे हमें मोटिवेशन देना, टीचिंग्स देना, उसके थ्रू ही हम ये रिज़ल्ट ला पाए हैं।
जी, आगे क्या करने की तैयारियां रहेंगी?
मैं आगे सीए कर रहा हूँ और मेरा टारगेट ये रहा कि मैं फर्स्ट अटेम्प्ट में अपने सारे लेवल्स क्लियर करूँ।
तो अब जो यहाँ के जो प्रिंसिपल्स हैं उनसे हम बात करेंगे। जी सर, आ, आपके आपका नाम और किस तरह की तैयारियां जब ऐसे बच्चे इस तरह से उभर के आते हैं फर्स्ट सेकंड थर्ड तीनों स्ट्रीम्स में?
हाँ मेरा नाम हेमंत कुमार शर्मा है। मैं एज ए डायरेक्टर इस स्कूल में कार्यरत हूँ और आज ट्वेल्थ स्टैंडर्ड और टेंथ स्टैंडर्ड CBSE का जो रिज़ल्ट आया है, ये बहुत अच्छा रिज़ल्ट है। हमारे स्टूडेंट्स ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया है और स्टूडेंट्स को उनकी अच्छी परफॉर्मेंस के लिए कॉन्ग्रेचुलेट करता हूँ। उनकी कंटिन्यूस मेहनत जो पूरे साल उन्होंने की है, उनके अभिभावक पेरेंट्स का जो उनको सपोर्ट मिला है, मोरल सपोर्ट मिला है, क्योंकि बिना उनके मोरल सपोर्ट के ये संभव नहीं था। टीचर्स जिन्होंने उनके साथ में लगातार मेहनत की है, प्रिंसिपल, वाइस प्रिंसिपल और इंचार्जेस जिन्होंने एक अच्छी डायरेक्शन दी है स्टूडेंट्स को, और डेफिनेटली हमारा मैनेजमेंट जिनके विजन के अंडर में हम सब काम कर रहे हैं। और जब इस सब चीज़ों को देखते हैं तो कह सकते हैं कि बच्चों की मेहनत आज वाकई में रंग लाई है और इसके लिए सबको बहुत बहुत बधाई एंड बहुत बहुत शुक्रिया and many many happy wishes to all the students. Thank you.
जी सर, ऐसे जो रिजल्ट्स आते हैं तो काफ़ी ज़्यादा श्रेय स्कूल को जाता है और आने वाले करियर में भी काफ़ी सारे सपोर्टिव जो श्रेय जो है वो स्कूल को दिया जाता है।
बिल्कुल, इसके लिए स्कूल का तो नाम ऊंचा हुआ ही है। साथ में मैं डायरेक्टर, प्रिंसिपल, टीचर्स और स्टूडेंट सबको बहुत बहुत बधाई देना चाहता हूँ। अच्छी रिजल्ट आई और अच्छा स्कोर आया और अगली बार से स्कोर में भी जैसे बच्चे जो टॉपर है तो और अदर्स बच्चे भी नेक्स्ट में लास्ट ईयर से काफ़ी अच्छा रिजल्ट दिया है।
तो ये जो वाइस प्रिंसिपल, आज स्कूल का रिजल्ट जो है वो हंड्रेड परसेंट रिजल्ट आया है, किस तरह की तैयारियाँ रहती है और बच्चों को किस तरह से ट्रीट किया जाता है?
हम यहाँ बच्चों को जैसे प्रैक्टिस के लिए कंटिन्यूस हम जैसे सैम्पल पेपर्स हर सब्जेक्ट के करीबन पाँच से दस सैम्पल पेपर्स हर सब्जेक्ट में देते हैं। बच्चे उसको सॉल्व करते हैं, टीचर से डिस्कस होता है और जो भी शॉर्टकमिंग्स है बोर्ड्स के दौरान भी, इवन बोर्ड एग्जामिनेशन के दौरान बच्चे आके टीचर्स से डाउट क्लियर करते हैं। उसी का नतीजा आप देख सकते हो, ये रिज़ल्ट बता रहा है। और सारे स्ट्रीम्स में हमारा 80 प्लस क्लास एवरेज है, ये सबसे बड़ी बात।